नमस्कार जा रहा है, बच्चे भी हमारे गलत रास्ते पे जा रहा है, हमारा बिजनस एक आई ठप होता चला जा रहा है, ऐसा बहुत बार हमारे साथ होता है, तो हमेशा हमारे मन में थौट आता है कि हमारे घर में कुछ ना कुछ निगेटिविटी ऐसी आई है, या हमारे साथ किसी ने कुछ किया हुआ है लोगों को शक होता है कि हमारे साथ किसी ने black magic किया है इसलिए हमारे घर में downfall आ गया सब कुछ खतम होता चला जा रहा है घर में आपस में भी लड़ाई जगड़े हो रहे हैं परिवार में सदस्यों में भी आपस में मन मुटाव हो रहा है को निकाला जा सकता है रेकी में बहुत सारे methods होते हैं रेकी के अलावा भी मैं आपको बताऊंगी लेकिन जो लोग रेकी में हैं तो हम शुरुआत रेकी से करते हैं कि सबसे पहले तो आप रेकी से अपने घर की negativity को कैसे निकाले मैं आपको यह बताती हूँ देखिए आपको सबसे पहले अपनी रेकी शक्ती को कॉल करना है उसके बाद घर जिस तरह हम अपनी औरा क्लीनिंग करते हैं उसी तरह आपको spiral चोकुरे से अपने घर के हर कोने में घर के कोने कोने में जाकर spiral chokuray से clean करते जाना है दो method है या तो आप चाहें तो पूरे घर में जाकर clean करते जाएं या फिर आप एक जगे पर बैठ कर intention दे अपने मन में visualize करें अपने पूरे घर को हर कमरे को visualize करें और उसको spiral chokuray से clean करते जाएं मन में ये भाव देते जाएं सारी गंदगी जो भारीपन आपके घर में आया है जो negativity किसी भी तरह की हो negativity मालीच आपके घर में बिमारियां भी लगातार लगी रहती है तो मानिए कुछ ना कुछ है negativity तो वो spiral chokuray से आप निकाल कर बाहर उसको universe में फिलते हैं इस तरह से आप करिए उसके बाद अपने घर के चारों कोन पर आपको rama symbol draw करते हैं rama symbol जहां रहता है वहाँ पर negativity कभी नहीं रहते हैं तो अपने घर के चारों कोने पर बड़े बड़े से आपको rama symbol draw कर देना है और healing देनी है कि rama symbol सारी Negativity को बाहर निकाल के आपके पूरे घर को प्रोटेक्शन लेड़े हैं अपने घर के दर्वाजे पे भी आपको चोकूरे बना देना है और रामा सिंबल बना देना है तो इस तरह से पहले तो आपने रेकी से शुरूआप की कि सारे गंदगी आपने निकाली और रामा सिंबल को वाँपे स्थापित कर दिया तो ये बात हो गई रेकी की अब दूसरे हम रेमेडी इस पर बात करते हैं हम आते हैं जीबू सिंबल पर देखिए जब भी घर की निकाली घर में खुशिया लानी है तो देखिए ये सिंबल ये खुशियों के लिए सिंबल है ये ऐसा सिंबल है जिसको आप अपने घर में 4-6 बार अगर ड्रॉ करेंगे तो आपके घर में खुशिया आएंगे सब फिरम में खुशिया आएंगे ये न न समझा जाए कि खुशिया पैसों से आती हैं खुशियां परिवार के सदस्यों से आती हैं, परिवार के सदस्य आपस में मिलजूल कर रहें, बच्चे एक्जामस में अच्छा करें, बच्चे पढ़ाई में मन लगाएं, तो ये सब चीजें इस तरह की खुशियां ये सिंबल लेकर आएं, जब भी घर में ऐसा लगे कि प आप डालें, आप चाहें तो बड़ा सा ड्रॉ करके भी अपने लिविंग रूम में लगवा लेजिए, जहां पर आप सब लोग बैठते हों, एक साथ आप टीवी देखते हों, या खाना खाते हों, वहां पर इसको फ्रेम करके आप इस सिंबल को डलवा लेजिए, परिवा तो अपने के आप नहाने जाएं, पान में इसको डालें, खाना बना रहे हैं आप, कोखिंग के टाइम में आप खाने में इसको ड्रॉ करते जाएं, एक बार इसको बनाना सीख लें, और जिस भी सिंबल पानी की पीते हों, आप उस पानी में बी 21st lots 180 जो भी चीज आपके परिवार के सदस से कंजियूम करेंगे वो उनको खुशियां देगी अगर आपने इस सिंबल को ड्रॉ किया है तो इस तरह का यह सिंबल जीबू सिंबल होता है जिसको हम हैपिनेस के लिए यूज करते हैं इसके अलगा आपको एक रेमेडिय और बताती कि जब भी घर में कभी कोई लडाई जगडा हुआ हो या घर में बहुत टेंशन तनाव का महोल रहता हो माली जी किसी टॉपिक पे आपस में आप लोग उलज रहे हैं और घर में लगातार परेशानिया चली रहे हैं कुछ खतम नहीं हो रहा तब आपको एक रेमेडिय करनी हैं, देखें, दो चीज़े हैं, Cinema Stick यह है डाल चीनी आपको क्या करना है डाल चीनी लेनी है दो भाग यानि दो टुकड़े मान लेजी अगर आप डाल चीनी के लेते हैं तो एक भाग आपको लेना है sandalwood का आप चाहें अगर आपके पास लखडी फॉर्म में वॉर्ड फॉर्म में ना हो आप उसका powder भी ले सकते हैं इसका भी आप powder भी ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं पर बहतर होगा आप दोनों की इस फॉर्म में यूज करें ये है दालचीनी, इसी तरह आपको ले लेनी है सेंडलवोड, तो आप दोनों ले ले, दो अगर आप दालचीनी लेंगे, तो एक आप सेंडलवोड लेंगे, और दोनों को लेकर जलाएं एक साथ, दोनों को आपको किसी भी दिये में लेकर आप जला ले, या फिर किसी भी कटोरे मे या किसी भी चीज में आप इनको जलाएं, दो पार्ट आपको ये लेना, रेशो हमीशा इसमें याद रखें, इस वली रेमेडी में ये जरूरी होता है, दो भाग दालचीनी, एक भाग सेंडल बोट का, तो इसको लेकर आप जलाएं, और जो धुआ उसका हो रहा हो, उसको आ इतना अगर आप ये लें, दालचीनी लें, तो उसका आधा आपको सेंडल बोट लेना है, और पूरे घर के कोने कोने में धून कर दीजिए इसका, और जाने दीजिए बाहर, सारी गंदिगी, सारी भारीपन को निगेटिविटी को निकल के आप घर के बाहर जाने नेजिए फिर आप देखिए, आप ऐसा करिए, महीने में एक बार, दो बार आप इस वाली रेमेडी को जरूर करिए, और फिर देखिए कि किस तरह से घर का भारीपन खतम होता है, सारी निगेटिविटी निकलती है, और धीर धीरे घर में खुशिया लॉट में लगती है, बहुत छो आपको लगे समय मिले, रेकी से निगेटिविटी निकालते चाहिए, पॉजिटिव उर्जा, जब भी आप फ्री बैठे हो, रेकी से पॉजिटिव उर्जा अपने घर के कोने कोले में फ्लो करिए, सब के पास जाने दीजे उर्जा, पूरे घर में, किचन में, बैडरूम म सब जगे जाने दीजे रेकी उर्जा को, आपका घर रेकी कैसे खुशियों से भरा रहता है, तो ये मैंने कुछ आज आपको रेमिडीज बताई, जिनसे आप घर के निगेटिविटी दूर करके अपने घर में खुशियां वापस ला सकते हैं, तो साथियों कुछ और अगर आप जानना चाहें या रेकी उससे सीखना चाहें, तो आप उससे बात कर सकते हैं, धन्यवाल